हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में अपने लोग बात करने वाले हैं blood supply of human heart, यानी कि अपने लोग बात करेंगे Coronary circulation. Human heart का जो खुद का Blood circulation है, यानी कि उसकी जो वॉल्व्स हैं, उसकी जो मसल्स हैं, उन तक जो ब्लड जा रहा है और जो ब्लड वापस आ रहा है Heart में, वो कहाँ से आ रहा है, किस तरीके से आ रहा है और कौन-कौन सी ब्लड वेसल्स वहाँ पे प्रेजेंट हैं, उसके बारे में अपने लोग बात करेंगे। यानी कि आज के इस वीडियो में अपने लोग जो Human heart है उसकी खुद की ब्लड सप्लाई के बारे में बात करने वाले हैं। तो इसे अपने लोग बोलते हैं Coronary circulation. कोरोनरी वर्ड कहाँ से आया? Heart से ओरिजिनेट हुआ, यानी कि Heart से, Heart के रिलेशन में हम लोग कोरोनरी वर्ड यूज़ करते हैं। और Circulation यानी कि Heart का जो खुद का Blood circulation है उसके बारे में अपने लोग इस वीडियो में बात करेंगे। ये वीडियो हमारा ह्यूमन, Human heart जो सीरीज़ चल रही थी उसका पार्ट फाइव है और इससे पहले वाली वीडियो में अपने लोगों ने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें कवर कर ली हैं और इस पार्ट में अपने लोग Coronary circulation को देखने जा रहे हैं। आइए स्टार्ट करते हैं coronary circulation. A special coronary system of blood vessel is present in our blood, in our body exclusively for the circulation of blood to and from the cardiac musculature. अब देखिए Heart का, Heart क्या है, एक पंपिंग मशीन है। तो Heart क्या कर रहा है, Heart जब देखिए कोई भी ऑर्गन जब काम करता है, कोई भी अगर, अगर ऐसे अपने लोग रियल लाइफ एग्जांपल लें, कोई भी चीज़ अगर काम कर रही तो इसको, उसको क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए, ठीक है। अब एनर्जी कहाँ से मिलेगी, अगर अपने बॉडी ऑर्गन्स की बात करें तो उनको एनर्जी, एनर्जी कहाँ से, ऑक्सीजन से मिलती है। तो ऑक्सीजन जब आएगा ब्लड में, ऑक्सीजन जब, जब सप्लाई किया जाएगा तो वहाँ उसको क्या होगा, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में उसको क्या एनर्जी मिलेगी, ठीक है। अब जब एनर्जी मिलेगी तो जाहिर सी बात है वो अपना काम करेगा। अब Heart क्या कर रहा है, पूरी बॉडी की जो पंपिंग मशीन है, यानी कि पूरी बॉडी में जो ब्लड जा रहा है और जो ब्लड वापस से आ रहा है, उसको जो पंप करने वाले, कर, करने वाला जो ऑर्गन है, जो एक मशीन है, वो क्या है, Heart. अब मशीन खुद, खुद को भी तो उसको ब्लड चाहिए। अब Heart को जब खुद को ब्लड चाहिए तो एक, एक अलग सा सिस्टम डेवलप हुआ बॉडी में, जिसे अपने लोग, अपने लोग बोलेंगे क्या, कार्डियक मस्कुलेचर। और ये जो Circulation यहाँ पे हो रहा है उसे अपने लोग, अपने लोग बोलेंगे Coronary circulation. तो Heart, Heart की जो मसल्स हैं, यानी कि जो कार्डियक मसल है, Heart किस, Heart किससे मिलके बना हुआ है, कार्डियक मसल से। अब कार्डियक मसल्स में जब ब्लड सप्लाई, सप्लाई चाहिए तो उस, वो, वो किससे जाएगी कि कार्डियक Circulation से जाएगी, ठीक है। तो अभी अपने, अपने लोग देखते हैं कि जो Coronary artery वगैरह है उसके बारे में अपने लोग पहले जान लेते हैं, ठीक। अब जैसे कि नॉर्मल Circulation चलता है कहाँ से, जो राइट वेंट्रिकल है यानी कि राइट आर्टरियम में क्या है, बॉडी से ब्लड रिसीव हुआ और राइट आर्टरियम से ब्लड कहाँ पे गया, राइट वेंट्रिकल में पहुँचाया गया, और राइट वेंट्रिकल से राइट वेंट्रिकल से कहाँ गया, लंग्स में, और लंग्स में जब जा रहा है तो ये किसके थ्रू, Pulmonary artery के थ्रू ब्लड जो है जा रहा है, ठीक है। अब लंग्स में ब्लड गया Pulmonary artery के थ्रू और ये बाहर निकाला गया, यानी कि लंग्स के, लंग्स से अब ब्लड कहाँ पे जाएगा, लेफ्ट पोर्शन में जाएगा, और लेफ्ट पोर्शन में यानी कि लेफ्ट आर्ट्रियम में ब्लड पहुंचाया जाएगा। अब जब लेफ्ट आर्ट्रियम में ब्लड पहुंचाया जा रहा है तो वहाँ पे क्या है, Pulmonary vein है, Pulmonary vein है, ठीक है। अब जब लेफ्ट आर्ट्रियम से ब्लड, अब, अब ये तो ये क्या था, नॉर्मल Circulation चल रहा था। अब यहाँ पे क्या था, नॉर्मल था, लेफ्ट आर्ट्रियम से अब अपने लोगों को पता है कि लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा और लेफ्ट वेंट्रिकल से कहाँ से ऑर्टा में जाएगा, ठीक है। अब जो ऑर्टा है ना, ऑर्टा से क्या होता है, अब ऑर्टा क्या है, अपने आप में एक तरीके की आर्टरी है। तो आर्टरी कहाँ से जो ओरिजिनेट हो रही है, कहाँ से, लेफ्ट वेंट्रिकल से। तो लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या निकल रहा है, ऑर्टा, और ऑर्टा से ही एक ब्रांच निकल रही है, यानी कि ऑर्टा ऐसा समझिए, देखिए अभी आप लोगों को, आप लोगों को ओरिजिनल स्ट्रक्चर दिखाते हैं Human heart का, तब ज़्यादा आप लोगों को समझ में आएगा। तो ये है ओरिजिनल वाला स्ट्रक्चर, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा, ये है अपना लेफ्ट वेंट्रिकल, और लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या निकल रहा है, ऑर्टा निकल रही है। तो ऑर्टा क्या है, काफ़ी ज़्यादा मोटी है, काफ़ी ज़्यादा एक ऐसे समझिए कि एक मोटी सी पाइप है। तो ये क्या है, एक मोटी सी आर्टरी है। अब इसे आप लोग देख पा रहे होंगे, इससे छोटी-छोटी जो पाइप है वो निकल रही है, यानी कि ये आगे जाके छोटी-छोटी पाइपों में डिवाइड हो जाएगा, और जिनमें से ही एक का नाम क्या होगा, Coronary artery. Coronary artery इसलिए बोला गया क्योंकि ये जो आर्टरी है, देखिए ऑर्टा क्या है, खुद में एक आर्टरी है। अब जाहिर सी बात है, इससे जो अब आर्टरी से अगर कोई भी, अ, कोई भी चीज़ बनेगी, कोई एक पाइपलाइन से दूसरी पाइपलाइन बन रही, तो जाहिर सी बात है ये अगर आर्टरी है तो ये भी आर्टरी होगी, ठीक है। अब ये आर्टरी क्या कर रही है कि Heart के पास तक ब्लड को ले जा रही है। तो जब Heart, Heart के पास तक ले जा रही है तो अपने लोगों ने वर्ड यूज़ किया क्या, कोरोनरी। तो Heart के रिलेशन में अपने लोग क्या वर्ड यूज़, यूज़ कर लेते हैं, कोरोनरी। जहाँ पे कोरोनरी वर्ड आपको दिख जाए, ऐसा समझिए कि वो Heart के, Heart के आसपास की बात कर रहा है, ठीक है। तो ऐसी आर्टरी जो Heart के पास तक ब्लड को लेके जा रही है, उससे अपने लोगों ने नाम दे दिया क्या, Coronary artery नाम दे दिया गया उसको, ठीक है। अब Coronary artery ब्लड कहाँ पे लेके जा रही है, कार्डियक मसल, जो कि किसकी है, Heart की मसल। तो Heart की मसल कौन सी है, कार्डियक मसल। यहाँ तक जो ब्लड आ रहा है, यानी कि अब क्या है, ऑक्सीजन मिक्स ब्लड है। ये ऐसा ब्लड है जिसमें ऑक्सीजन मिक्स है, यानी कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड Coronary artery के थ्रू कहाँ पे आया, कार्डियक मसल में आया। अब कार्डियक मसल क्या करेंगी, जो ब्लड है उससे ऑक्सीजन तो ले लेंगी और जो वेस्ट प्रोडक्ट है यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह उसको उसमें मिला देंगी। तो अब ब्लड कौन सा बन गया, डीऑक्सीजनेटेड, ठीक है। तो यानी कि अब इसमें क्या है, सी ओ टू मिक्स है और ये ब्लड कैसा है, डीऑक्सीजनेटेड। आया कौन सा था, ऑक्सीजनेटेड, और ये, ये हो गया कौन सा, डीऑक्सीजनेटेड। अब जैसा कि अपने लोगों को पता है कि जो ब्लड को लाने का काम है ऑर्गन तक या फिर किसी मसल तक, वो किसका है, आर्टरी का, ठीक है। अब जो ला रहा है वो कौन सा है, आर्टरी। अब इसको आपने आप लोग ऐसे याद, याद रख सकते हैं जैसे कि ए फॉर आर्टरी और ए फॉर आना। तो जो ब्लड आ रहा है वो किसके थ्रू आ रहा है, आर्टरी के थ्रू जा आ, आ रहा है, ठीक है। अब जो जाएगा ब्लड, जो ऑर्गन से ब्लड, जो जिसमें कि जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह मिक्स है, वो कैसा हो गया, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अभी जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये जब जाएगा तो किसके थ्रू जाएगा, वेन के थ्रू। यानी कि जो आ रहा है ब्लड वो आर्टरी के थ्रू आ रहा है, लेकिन अब जो ब्लड जाएगा वो किसके थ्रू, वेन के थ्रू जाएगा। तो अब जाहिर सी बात है कि Heart से ब्लड को दूर, Heart से जो ब्लड है ये उससे उसको ले जाया जा रहा है, तो जाहिर सी बात है इसमें अपने लोग क्या बोलेंगे, Coronary vein. अब ऐसी वेन जो Heart से ब्लड सप्लाई उठाएगी और कहाँ पे पहुँचाएगी, Coronary sinus में, जो कि कहाँ पे ओपन हो रहा है, राइट आर्ट्रियम में। Coronary sinus क्या है, देखिए राइट आर्ट्रियम में क्या है, तीन ओपनिंग होती हैं। अब अगर यहाँ पे देखें तो ये क्या है, राइट आर्ट्रियम। अब जो ये राइट आर्ट्रियम है इसमें क्या है, तीन ओपनिंग होती हैं। ये, ये दो तो होती हैं किसकी, वीना कैवा की, एक होती है सुपीरियर वीना कैवा जो कि बॉडी के ऊपर वाले पार्ट से ब्लड लाती है, और एक होती है इंफीरियर वीना कैवा जो कि बॉडी के नीचे वाले पार्ट से ब्लड ला, ब्लड लाती है। लेकिन यहाँ पे एक और ओपनिंग प्रेजेंट होती है पीछे की साइड में, जो कि किसकी होती है, Coronary sinus की। अब जो ये Coronary sinus है ये क्या, क्या कर रहा है, Heart का जो ब्लड है यानी कि जो डीऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है किसका, Heart का खुद का, वो कहाँ पे ले जा रही है, राइट आर्टरियम में, उसको डंप कर देगी, उसको वहाँ पे पहुँचा देगी, और राइट आर्टरियम के थ्रू फिर वो फिल्टर, फिल्टर होके, सॉरी, फिर वो ऑक्सी, ऑक्सीजनेटेड होके, यानी कि उसका क्या होगा, ऑक्सीजनेशन लंग्स में, और उसके थ्रू वो फिर से ये जो साइकिल है ये पूरा चलता रहेगा। तो अपने लोगों ने देखा कि यहाँ पे जो आर्टरीज़ है वो कौन सी हैं, Coronary आर्टरीज़ हैं और कोरोनरी वीन्स हैं, और जो किसके थ्रू, Coronary sinus के थ्रू कहाँ पे, राइट आर्ट्रियम में ओपन हो रही हैं। तो यही था अपना Heart का जो circulation है, Heart का खुद का circulation, यानी कि कौन सा, coronary circulation, C C, coronary circulation. अब यहीं पे एक डिसीज़ अपने, अपने लोग समझ लेते हैं ताकि आगे आप लोगों को आसानी होगी। अब एक डिसीज़ आती है Coronary artery डिसीज़। ये अब देखिए कोरोनरी यानी कि Heart से रिलेटेड है, आर्टरी यानी कि Heart की जो खुद की आर्टरी है, यानी कि बोले तो Coronary artery.
और डिजीज़ है तो डिजीज़ नाम रख दिया, तो इसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में सी ए डी, सी ए डी बोलते हैं। तो Coronary artery डिजीज़ में क्या होता है, अब यहाँ पे देखिए Coronary artery है जो कहाँ से निकल रही है, ऑर्टा से निकल रही है, ठीक। अब जो ये Coronary artery है जो कि ब्लड ब्लड कहाँ पे ले जा रही है, Heart के पास। जो ऑक्सीजन मिक्स ब्लड है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, उसको कहाँ पे ले जा रही है, Heart के पास ले जा रही है। तो जो Coronary artery डिजीज़ है often refers to as atherosclerosis, तो इसको एक दूसरे नाम नाम से भी जानते हैं एथेरोस्क्लेरोसिस। अभी इसको अपने लोग समझेंगे। Affect the vessels that supply the blood to the human muscle. अब ह्यूमन Human heart की जो मसल है उसको, यानी कि जो कार्डियक मसल है उस तक जो ब्लड लाने का काम किसका था, वो वो कर रही थी Coronary artery, ठीक है। तो Coronary artery, अब देखिए नॉर्मल कंडीशन में क्या था, ब्लड आ रहा था जा रहा था। अब होता क्या है कि इसमें क्या होता है, डिपोजिशन हो जाता है, इसकी जो वॉल्व है वहाँ पे क्या होता है, डिपोजिशन हो जा, हो जाता है। अगर अपने लोग नॉर्मल कंडीशन में बात करें तो ये क्या है, एक नॉर्मल Coronary artery है, ठीक है। ये क्या है, नॉर्मल Coronary artery, ठीक है। और ये क्या है, एक अफेक्टेड Coronary artery, एक ऐसे इंसान की आर्टरी, एक ऐसे इंसान की Coronary artery है जिसमें क्या हो गया है, Coronary artery डिसीज़ हो गई है जिसको। तो नॉर्मल आर्टरी में आप लोगों को दिख रहा होगा कि यहाँ पे जो जो ये इसका ल्यूमन है, यानी कि इसके अंदर जो खोखलापन है वो कैसा है, बिल्कुल साफ है, और जो ब्लड है वो आसानी से इधर उधर जा सकता है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या है, कोई भी रुकावट नहीं है इसके बीच में। लेकिन जब सी ए डी की बात करते हैं तो वहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे डिपोजिशन हो जाता है। डिपोजिशन बोले तो यहाँ पे जम जाता है। अभी जो जमने वाला है वो कौन कौन सी चीज़ें हो सकती हैं जो कि यहाँ पे जम जाएंगी। अब देखिए इसमें क्या हो गया, अब यहाँ पे क्या है, ब्लड को एक रुकावट महसूस होगी, तो जिसकी वजह से यहाँ पे जो डिपोजिशन हो रहा है ये किसका हो रहा है, या तो कैल्शियम का हो सकता है, फैट का हो सकता है, कोलेस्ट्रॉल हो सकता है, फाइब्रस टिश्यू का भी हो सकता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, डिपोजिशन हो गया, और डिपोजिशन होने के कारण इसका जो सरफेस एरिया था, जो सॉरी <clears throat> इसका जो डायमीटर था वो क्या हो गया, कम हो गया। अब जब डायमीटर का डायमीटर कम हो गया तो जाहिर सी बात है कि थोड़ा ब्लड की जो सप्लाई है वो थोड़ी कम हो जाएगी। तो यही है अपना कोरोनरी Coronary artery डिसीज़, जिसे अपने जिसे अपने लोग दूसरा नाम भी नाम भी दे नाम भी देते हैं एरिथ्रोस्क्लेरोसिस, एरिथ्रोस्क्लेरोसिस बोलते हैं सी ए डी को।
तो यही था। अब ये क्या है, ये नॉर्मल कंडीशन में है कि खोखलापन है, तो ब्लड क्या है आसानी से उसके बीच में कोई भी ऑब्स्ट्रकल नहीं आया, कोई भी उससे कोई भी चीज़ उससे टकराई नहीं, तो क्या हो गया, एक नॉर्मल फ्लो हो रहा था ब्लड का। लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, क्या हो गया कि डिपोजिशन हो गया कैल्शियम वगैरह का या फिर कोलेस्ट्रॉल वगैरह का, जिसकी वजह से जो ल्यूमन था, जो डायमीटर था वो कम हो गया और अब जो ब्लड का फ्लो है वो काफ़ी ज़्यादा कम अमाउंट में जो ब्लड का फ्लो है वो होगा यहाँ पे, ठीक है। तो यही था Coronary artery डिजीज़।
हम आपसे आशा करते हैं।
कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। हमारी कोशिश यही रहती है कि बायोलॉजी के कॉन्सेप्ट आप तक सिंपल और आसान भाषा में पहुंचाना। यदि आप हमें कोई सजेशन देना चाहते हैं, इस वीडियो के बारे में हमें कुछ बताना चाहते हैं, तो आप अपनी बात कमेंट बॉक्स के माध्यम से हम तक पहुंच सकते हैं। और साथ ही साथ हमें यह आप बताएं कि आप अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाह रहे हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Kb learnings को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो मेरा इंस्टाग्राम हैंडल Shivendra S Patel पर जाकर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द ही आपसे फिर मुलाकात होगी बायोलॉजी के इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।